कि आलो एवरिवन प्रोग्रामिंग सीखने के निले लॉर्ण प्रोग्रामिंग चैनल को सस्क्राइब करें एलो एवरिवन आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे सी प्रोग्रामिंग के अंदर की नमबर पॉजिटिव है नेगेटिव है या जीरो इसको चेक करेंगे तो उसके लिए प्रोग्राम लिखते हैं तो उसके नहीं सबसे पहले हमने है अदर फार्ट की है और मैं फंक का यूज किया और दन प्रिंटर फंक्शन का यूज किया है कि एक की वेलू को यहां पर हम एक की वेलू के निया मैंसे स्पिंट करवाएंगे उसके लिए एंटर नम मैंसे स्पिंट करवाने के लिए हमने प्रिंटर फंक्शन का यूज किया है इसकी वेलू को स्टोर करवा इसको वाफिज हमने ख्रोज किया, अब हम इप स्टैटमें का यूज करेंगे, हम कंडिशन चैक परेंगे, क्या वह नमर पॉजिटिव है, नेगिटिव है, या जीरो है, इसके लिए हमने इप स्टैटमें का यूज करना पड़ेगा, तो इसके लिए अगर ग्रैटल है, जीर स्टैटमें का यूज करना पड़ेगा, एक हमारी थू होती है, यह मैसे ब्रिंट हो जाएग और आप पर श्क्रीन के उपर, एक हम एक और पर उन्दैटमें क्या नहीं हमें अल्सिप का यूज करना पड़ेगा, हमने हम देते हैं, अगर यह स्टैटमें कंडिशन होती है, लिखा हुआ, जो statement और प्रिंट हो जाएगा, तो यह पर क्या रच प्रिंट हम देखेते हैं negative क्यों हमने यह mathis प्रिंट करवा दिया, अब हम equal else if देखेаз करेंगे अब हमको 0 चाक परना है, क्या वह 0 है क्या वह value, तो उसके लिए else if तो यह अगर condition is true, तो लिखावा statement है, तो number is 0, यह statement हो जाएगा. अब हमने तीनों कंडिशन चैक कर ली तो हम यहां पर हमारे प्रोग्राम को क्लोज करेंगे तो यूज कर लेते हैं अब इसको रन करके देखते हैं कि हमारा ओपुड जोब किस परकार आएगा तो हमको पूछ रहा है कि enter num अब मैंने दाला 2 तो यह बोलता है positive number इसका मतलब हमारी जो condition थी वो सही स execute हो रही है अब हम यहां पर दालते हैं minus में value दालते हैं minus 1 दाला negative number तो यह negative number है तो यह हमें सही print हो चुका है अब हम देखते हैं 0 तो यह 0 है क्या number is 0 इस परकार से आप इस परकार से आप इस परकार से इस परकार से आप इस प्रोग्राम को कर सकते हो